जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज Jamshedpur Heavy Equipments Solution के यूट्यूब चैनल पे एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे, बहुत सारे लड़कों का कॉल आता है मुझे और मेरे अपने भी काफ़ी स्टूडेंट्स हैं ऐसे, तो उनका कॉल आता है कि सर गल्फ़ में जो इंटरव्यू होता है गल्फ़ देशों के लिए, उसमें किस तरह का सवाल ये लोग पूछते हैं। तो देखो, अगर इसमें कुछ चीज़ें हैं जिस पे आपको फोकस करना होगा। ऐसा नहीं है कि बहुत हा-, मतलब हार्ड इंटरव्यू होता है और मतलब वही वो पूछेंगे जो आपके जॉब से रिलेटेड है या आपके मशीनरी से रिलेटेड है, आपके मशीनरी के लिफ्टिंग के टेक्निक से रिलेटेड है। उसके अलावा वो लोग कुछ भी नहीं पूछेंगे। आप जब वहाँ इंटरव्यू के लिए जाओ तो सबसे पहला जो आपको काम करना है, आपको अपना कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना वो हाई रखना होगा। आपके बॉडी लैंग्वेज से, आपके बातचीत करने के तरीके से, आपके कॉन्फिडेंस लेवल जो है उससे सामने वाला समझ जाएगा कि ये बंदा कितने आगे तक जाने वाला है या इसके अंदर क्या जानकारी छुपी, क्योंकि वो लोग दिन रात यही काम करते हैं। तो आप कभी भी इंटरव्यू लेके जाओ, आपके पास जानकारी पूरी है नहीं है, आधी है, ये एक अलग मैटर है, लेकिन आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आपका बॉडी लैंग्वेज और आपके उसके सामने बैठने का तरीका, ये बहुत मैटर करता है। और सबसे पहली बात कि उनके सामने अगर आप इंटरव्यू देने के लिए बैठो तो नज़र इधर उधर और नीचे करके और ऊपर करके बात नहीं करो, उनके आंख में आंख डाल के बात करो, उनके आंख में आंख डाल के बात करो। ये क्या है कि आपके कॉन्फिडेंस लेवल को दर्शाता है। और एकदम कॉन्फिडेंटली किसी भी सवाल का आप जवाब दो, भले वो जवाब आपका गलत क्यों ना हो। ये मत सोचना कि मैं फेल कर जाऊंगा। पास कहाँ हुए थे? हम्म? पास तो नहीं हुए हो ना अभी, तो फेल होने का मतलब क्यों इतना चिंता आपको लग रहा है? इतनी फिक्र नहीं होनी चाहिए आपको फेल होने की। अगर आप यहाँ पे फेल भी कर जाते हो तो ये मान के निकलना वहाँ से कि कुछ ना कुछ तो सीख के निकल ही रहे हो वहाँ से, कुछ ना कुछ सीख के निकल ही रहे हो। और यही सीख जो है आपके नेक्स्ट जब कोई इंटरव्यू फेस करने जाओगे आप तो वहाँ आपके काम आएगा। अब हम आते हैं वापस कि ये लोग किस तरीके का क्वेश्चन हमसे कर सकते हैं। अब जैसे फ्रेशर लड़कों को इन सब चीज़ों की बहुत ज़्यादा फिक्र रहती है क्योंकि कभी वो लोग इंटरव्यू दिए नहीं होते हैं। आप जब भी अपना बायोडाटा बनाओ तो डायरेक्ट क्रेन ऑपरेटर का तो मत ही बनाओ। अगर आपने वहाँ पे टोटल पाँच साल या छः साल का टोटल एक्सपीरियंस अपना शो किया है तो उसमें से कम से कम आप दो साल जो है रिगर का डालो, एक साल जो है असिस्टेंट क्रेन ऑपरेटर का डाल दो। उसके बाद अगर कोई ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है तो उसको ऐड कर दो कि मैंने फिर क्रेन की ऑपरेटिंग की ट्रेनिंग ली, क्योंकि मुझे थ्योरी का थोड़ा सा ज्ञान कम था। उसके बाद अपने लाइसेंस का आप डिटेल्स डालो, फिर उसके बाद as a crane operator continue आप अपना डालो। तो इससे क्या है कि सामने वाले को एक मैसेज आएगा कि हाँ, ग्राउंड लेवल से ये बंदा यहाँ तक पहुँचा है, इसका मतलब इसके पास अच्छी खासी जानकारी है। एक तो ये फेस हो गया आपका। दूसरा क्या है, जो बायोडाटा में आप सारी चीज़ें मेंशन कर रहे हो ना, उसमें ये ज़रूर आप लिखना कि आपने कौन-कौन सी क्रेनें चलाई हैं और उसका मॉडल नंबर के साथ, उसकी कैपेसिटी के साथ ये आप मेंशन करो वहाँ पे। अभी जैसे मोबाइल क्रेन में तीन कैटेगरी होती है, आरटी क्रेन, रफ टेरेन जिसको कहते हैं, ट्रक माउंटेड क्रेन और टेरेन क्रेन। अगर ये तीनों क्रेनें आपने चलाई हैं तो तीनों क्रेन को मेंशन करो। यहाँ पे आपका बायोडाटा जो है वो वजनी हो जाएगा, मॉडल नंबर के साथ, कैपेसिटी के साथ उसको वहाँ पे मेंशन करो। अब वो जो आपका बायोडाटा देखेंगे ना वो लोग, तो वो देखेंगे कि हाँ इस बंदे ने मोबाइल क्रेन की कैटेगरी में जो तीन क्रेनें आती है तीनों में काम किया है। अब वो तीनों से थोड़ा थोड़ा आपसे सवाल पूछेंगे और देखना चाहेंगे कि तीनों क्रेन एक दूसरे से किस तरीके से अलग है, तीनों क्रेन में ड्राइविंग में आपको क्या फैसिलिटीज ऐसी है जो हर क्रेन को एक दूसरे से अलग करता है, ट्रक माउंटेड क्रेन क्या है, ये सारी चीजें पूछ सकते हैं आपसे। अब दूसरा उनका क्वेश्चन होगा, जस्ट फ्रेशर लोगों के लिए मैं बता रहा हूं, जिनको पहले से ही गल्फ में काम कर चुके हैं काफ़ी अरसा, उनके पास वहाँ का लाइसेंस भी है, वो लोग कभी भी कोई भी कंपनी में जॉब पकड़ना नहीं चाहते। वो लोग चाहते हैं जिस कंपनी तक अब मैं पहुंच चुका हूं, अब मुझे उससे हाई लेवल की कंपनी चाहिए। स्पेशली उन लोगों का फोकस और टारगेट ऑयल फील्ड होता है, क्योंकि वहाँ पे अच्छी सैलरी मिलती है, अच्छी फैसिलिटी मिलती है, अच्छी बेनिफिट्स मिल जाते हैं उनको। तो अब उनका जो फोकस होता है ना वो ऑयल फील्ड होता है, सिविल कंस्ट्रक्शन, मैकेनिकल कंस्ट्रक्शन ना, ट्रांसपोर्ट कंपनी नहीं, इन सब जगहों पे उनका नहीं होता है, उनका फोकस ऑयल फील्ड होता है। तो ऑयल फील्ड में अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हो, पहले बात तो फ्रेशर को वो लोग जल्दी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, और जो रिटर्नर रहेगा तो उससे ऐसे ऐसे सवाल करेंगे कि वो भी बंदा सोच में पड़ जाता है। तो वहाँ पे आप छोड़ो अभी फिलहाल एज ए फ्रेशर आप अगर किसी इंटरव्यू को फेस करने जा रहे हो तो वहाँ पे किस तरह का सवाल आपसे पूछ सकते हो। अब जैसे उन्होंने पूछा, जैसे मैं एक बार मुंबई गया था तो मुझसे उन्होंने नॉर्मल सा सवाल पूछा, एक सिविल कंस्ट्रक्शन कंपनी थी वेडेडम दुबई की, उसके लिए उन्होंने पूछा कि अगर आपकी क्रेन की कैपेसिटी दस टन है और आप बारह टन उठाओगे तो क्या होगा। तो मैंने सीधा बता दिया क्रेन पीछे से उठ जाएगी। बोले वेरी गुड, पास कर दिया मेरे को। बस यही एक सवाल। तो इस तरीके का बहुत सारा सवाल पूछ लेगा। अब जैसे देखो आरटी क्रेन और ट्रक माउंटेड क्रेन, दोनों का लोड चार्ट और ऑल टेरेन क्रेन का लोड चार्ट, इनमें फ़र्क होता है। ऑल टेरेन क्रेन बिल्कुल अलग सेटअप होता है, ट्रक माउंटेड और आरटी क्रेन इनका सेटअप अलग होता है, क्योंकि इसमें काउंटर वेट फिक्स्ड होता है, बूम आप जितनी मर्जी उतना निकाल लो, लेकिन ऑल टेरेन क्रेन में ऐसा नहीं है। वहाँ पे आपको सिस्टम में पूरा फीड रहता है, उसके ही अनुसार कितना मीटर बूम निकालना है जितना उसमें दिया हुआ, क्योंकि वहाँ पे लॉकिंग अनलॉकिंग या पिनिंग अनपिनिंग सिस्टम होता है बूम के एक्सटेंशन और रिट्रैक्शन में। तो अगर वहाँ पे 11.7 या 22.7 दिया है तो आप 22.6 या 22.8 मीटर बूम नहीं निकाल सकते। 22.7 दिया है तो उतना ही निकाल सकते हो, उसी के हिसाब से उसमें काउंटरवेट भी दिया जाता है। अभी मान लो 200 टन की क्रेन है, अप्रोक्स 69-70 टन उसमें काउंटरवेट होता है। तो आपको भी ये समझना होगा कि सारी काउंटरवेट लेके हम चल नहीं सकते। अब कोई नॉर्मल जैसा जॉब है तो जो उसमें एक बेसिक 14-15 टन का काउंटरवेट रहता है उससे आप कर सकते हो, लेकिन कहीं हेवी लिफ्ट करना है तो फिर वहाँ आपको काउंटरवेट आपकी कंपनी प्रोवाइड करेगी। अब वो कैसे भेजती है वो कंपनी का मसला। तो ये सारी चीज़ें आपसे वो पूछ सकता है कि किस क्रेन को मतलब किस तरीके से एक दूसरे से आप अलग कर सकते हो। इन सब चीज़ों के बारे में आप जान लो। अब जैसे वो पूछ सकते हैं आपको कि रेंज डायग्राम क्या है, रेंज डायग्राम क्या है, आपको ये जानना होगा कि रेंज डायग्राम क्या है और हम इसको कहाँ पे यूज़ करते हैं। आपसे वो पूछ सकते हैं कि इलेक्ट्रिक का कोई हाई टेंशन केबल जा रहा है 25,000 वोल्ट का, तो उस 25,000 वोल्ट से आपका जो बूम का हेड है वो कितनी दूरी पे होना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक खींच लेगा उसको। और इसमें अगर आपने थोड़ी सी लापरवाही की तो अच्छा खासा इसका नतीजा भोगना पड़ सकता है। आपसे पूछेगा कि किसी जगह क्रेन को आप सेटअप करने जा रहे हो तो जहां पे आउटरिगर का फ्लोट आप लगा रहे हो वर्टिकल जैक, वहां से स्लोप कितनी मीटर की दूरी पे होना चाहिए। ये सब बेसिक चीजें हैं। आपसे ये पूछ लेगा कि कोई आप लिफ्ट करने जा रहे हो, आप 60 का सीलिंग एंगल बना के उसको उठाना है आपको, तो क्या इसका फॉर्मूला है। आपको एक ड्राइंग दे देगा, पेपर दे देगा, पेन दे देगा, बोले इसको करके लिख लीजिए। तो इन सब चीज़ों पे भी आपको फोकस करना है। आपसे क्रेन के हल्के फुल्के मेंटेनेंस के बारे में पूछ सकता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें, जैसे वो पूछ लेगा कि लोड चार्ट क्या होता है, कैसे उसको देखते हैं, आपको लोड चार्ट आना चाहिए। अब जैसे मैंने पहले बताया कि रफ टेरेन और ट्रक माउंटेड का लोड चार्ट थोड़ा सा, थोड़ा क्या बहुत अलग होता है उससे। अब अगर कोई अच्छी कंपनी है, थोड़ी सी ज़्यादा सैलरी दे रही है, तो वो पूछ सकता है कि फ्लाई जीप क्या होता है, कब यूज़ करते हो। अगर आपने ये सवाल का जवाब दे दिया तो शायद आपसे ये भी पूछ ले कि ज़ीरो डिग्री ऑफसेट, पंद्रह डिग्री ऑफसेट, तीस डिग्री ऑफसेट, ये क्या होता है, इसमें क्यों उसको सेट किया जाता है। या फ्लाई जीप की जगह आपसे ये पूछ सकता है कि लूफर किसको बोलते हैं, क्योंकि फ्लाई जीप का ही एक हिस्सा है लूफर, लेकिन लूफर थोड़ा सा डिफरेंट होता है। आपसे क्रेन की ड्राइविंग के बारे में पूछ सकता है। अब जैसे आपने कहा कि हमने ऑल टेरेन क्रेन चलाया हुआ है, तो आपसे उसकी ड्राइविंग के बारे में पूछ लेगा कि क्या different type of steering system है इसमें, वो क्या है बताइए आप। आरटी क्रेन में सेम है, लेकिन ट्रक माउंटेड में ऐसा नहीं है, क्योंकि ट्रक माउंटेड जो है वो ट्रक की चेचिस के ऊपर क्रेन को माउंट किया जाता है, तो वहाँ पे आपको ड्राइविंग में एक्स्ट्रा कोई फैसिलिटी नहीं मिली। आपसे पूछेगा पीटीओ क्या होता है, ये क्यों दिया जाता है, कैसे वर्क करता है, क्या इसका सिस्टम है, ये पूछ सकता है आपसे। आपसे क्रेन की सेफ्टी के बारे में पूछ सकता है कि किसी साइट पे अगर आप जाओगे काम करने के लिए तो किस तरीके से आप वहाँ पे सारी चीज़ों को देखोगे, संभालोगे और एक प्लान बनाओगे कि इस काम को मुझे सेफली करना है, ये पूछ सकता है आपसे। आपसे ये पूछ सकता है कि बूम अगर आपको एक्सटेंड करना है, बूम अभी निकालना है टेलीस्कोपिक सेक्शन, तो बूम एंगल मिनिमम क्या होना चाहिए। आपसे लिफ्टिंग गियर के बारे में भी अच्छी खासी वो पूछताछ कर सकता है। लिफ्टिंग गियर्स मतलब यही हो गया, बेल्ट हो गया, चेन सीलिंग हो गया, wire sealing, D shackle, bow shackle, spreader beam हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, इसके बारे में आपसे पूछ सकता है। आपके पास हर एक सवाल का जवाब होगा, मेरे को इतना विश्वास है। लेकिन आप अगर नहीं दे पा रहे हो तो आप ये समझ जाना कि आपके पास कॉन्फिडेंस की वहाँ पे कमी है। तो इसलिए मैंने शुरू में ही इस वीडियो के कहा था कि अपने कॉन्फिडेंस लेवल को किसी भी तरह से गिरने मत देना। आप यकीन मानो आपके पास हर एक सवाल का जवाब होगा। देख के उसको डरने का नहीं है, उसको देख के आपको अपने चेहरे पे एक खुशी दिखाना होगा कि सर मैं आपको देख के बहुत खुश हुआ हूँ कि मैं अपनी ज़िंदगी को एक ऊंचे और लेवल पे लेके, अपने करियर को एक ऊंचे लेवल पे लेके जाऊंगा और उसी के लिए आपके सामने आज मैं आया हूँ और आप भी इसीलिए यहाँ पे आए हो और आपने मुझे बुलाया, आपका बहुत शुक्रिया। आपके चेहरे से ये भाव सामने नज़र आना चाहिए उसको, ये बंदा जो है बिल्कुल कॉन्फिडेंट है, इसके चेहरे पे कहीं भी कोई ऐसी भाव नज़र नहीं आ रही जिससे कि मुझे समझ में आया कि ये बंदा टेंशन में है या अंदर से बहुत डरा सहमा सा है। और उसके पहले वो आपको जज करेगा। आपके पास अगर कॉन्फिडेंस रहेगा ना और किसी एक दो सवाल का जवाब आप अगर गलत भी दे देते हो तो भी वो बहुत पॉसिबिलिटी इस बात की है कि आपका सिलेक्शन वो कर लेगा, क्योंकि वो आपके कॉन्फिडेंस का कायल हो जाएगा। वो सोचेगा कि नहीं, इसके पास कॉन्फिडेंस है, अगर इसको थोड़ा सा पुश कर दिया जाए तो ये बहुत आगे तक जाएगा, हमारे लिए बहुत काम करेगा। और आपका कॉन्फिडेंस जो है आपके मैनेजिंग स्किल को भी दर्शाएगा वहाँ पे, क्योंकि आप जब काम करोगे तो आपके साथ चार पांच रिगर काम करेंगे, तो उनको भी तो मैनेज करना आपका काम है। आपने किसी लिफ्ट को करने के लिए कोई प्लान किया हुआ है तो उनको समझाना होगा आपको कि इस लिफ्ट को करने के लिए मैंने क्या प्लान किया है। तो यही जो मैनेजर मैनेजिंग स्किल है आपका ना, ये वहाँ पे काम आता है कि लोगों को आप किसी बात को किस तरीके से समझा सकते हो। आपसे एक सवाल वो ये कर सकता है कि टैग लाइन किसी भी सामान में क्यों बांधते हैं, किसी भी जगह पे काम करने के लिए उस एरिया को जो कवरिंग किया जाता है उसको क्या बोलते हैं। आपसे ये पूछ सकता है कि जब आरटी क्रेन आपने चलाया है तो जो ड्राइविंग मोड आपका होता है, ड्राइविंग जब आप जब आप करते हो उसका, तो बूम उसके मिनिमम मैक्सिमम कितने डिग्री में होना चाहिए, एंगल में होना चाहिए। अब मैं क्लाइंट तो हूँ नहीं भाई, मतलब कि मैंने जो देखा है, मैंने जो अनुभव किया है अब तक कि किस तरीके का वो लोग सवाल आपसे पूछ सकते हैं, बस वही मैं बता रहा हूँ आपको। एक सवाल ये कह सकते हैं कि रेडियस कितने टाइप का होता है, कितने प्रकार का रेडियस होता है। बहुत सारे जो लोग अप, हैं अप, अपने ऑपरेटर भाई हैं, वो जानते हैं बस एक है वर्किंग रेडियस, लेकिन उसी के साथ एक होता है स्लेविंग रेडियस। तो इन दोनों के बारे में आप उनको बताओ। हैंड सिग्नल के बारे में आपसे पूछ लेंगे कि क्या जानते हो आप, हैंड सिग्नल के बारे में आप उनको बताओ। तो ऐसे ही छोटे छोटे सवाल आपसे पूछेंगे। और इसके साथ एक बात आप हमेशा याद रखना कि थोड़ी सी इंग्लिश की नॉलेज अपने पास रख लेना, क्योंकि इंडिया में भी आपने देखा होगा न्यूज़ चैनल वाले जाते हैं तो हिंदी आने के बाद भी बंदा इंग्लिश में बोलने लगता है, जबकि उसको पता है कि देखने वाले जो व्यूअर्स हैं वो हिंदी ही में ज़्यादा कंफर्ट फील करेंगे, लेकिन वो इंग्लिश बोलने लगता है क्योंकि उसको बताना मुझे इंग्लिश आती है। अब वहां से जो लोग आएंगे वो तो अपने आप को बहुत बड़ा क्लाइंट समझेगा, वो हिंदी में कैसे बात कर सकता है। उसको हिंदी आने के बावजूद वो आपसे इंग्लिश में ही बात करेगा। चलो एक तरफ इसकी बात छोड़ो, मान लो कि आप वहां पे साइट पे चले गए, आपका सिलेक्शन हो जाता है, आप वहां पे चले जाते हो, आपका सुपरवाइजर मान लो कि अरबी है कोई, आपका इंजीनियर जो है वो कोई अंग्रेज है, तो वो हिंदी में तो बात करने से रहा। तो कम से कम इतनी इंग्लिश आपको आनी चाहिए कि आपसे अगर वो कुछ पूछे तो आप उसको समझ लो और टूटी फूटी इंग्लिश बोल के आप अपना उसको समझा दो। इतनी इंग्लिश आपको आनी चाहिए।
अपने देश में भी बहुत सारे क्रेन हैं, यहाँ पे भी लोग काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ क्यों जाना चाहते हैं कि यहाँ और वहाँ के काम करने के तौर तरीकों में, इनकम में, सैलरी में, फैसिलिटीज़ में बहुत सारा फ़र्क है, तो इसलिए लोग वहाँ जाना चाहते हैं। तो अगर आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे अपना कैरियर सेट करना चाहते हो ना, तो आपको इंटरनेशनल कैटेगरी का ऑपरेटर भी बनना होगा और उसके लिए कुछ मेहनत करना होगा। जिस क्रेन की आपको यहाँ पे ये लोग 25 से तीस हज़ार रुपए के बीच में देते हैं, उसी क्रेन को अगर आप वहाँ चलाओगे तो आप यकीन मानो, मैं आपको गारंटी से लिख के देता हूँ, 80 से नब्बे हज़ार रुपये आप कमा लोगे ओवर टाइम वगैरह के साथ। मिनिमम पचास हज़ार रुपये तो आपकी सैलरी रहेगी बेसिक, उसके ऊपर खाना रहना फ्री है, ओवर टाइम अलग है। वो क्रेन की सेटअप के बारे में पूछेंगे कि कोई हेवी लिफ्ट करना है तो आप कैसे तैयारी करोगे, तो आप सीधा कहना कि हेवी लिफ्ट अगर है तो ग्राउंड कंडीशन देख के मैं वहाँ पे स्टील प्लेट लगाने के लिए प्रेफर करूँगा। दूसरा क्या है कि मैं अपना पार्ट्स ऑफ लाइन भी चेक करूँगा, मेरी क्रेन ठीक है कैपेसिटी हमको दे रही है कि आप यहाँ से 25, 28, 30 टन उठा सकते हो, लेकिन वो पार्ट्स ऑफ लाइन जो है वो अलाउ कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कहीं हमको पार्ट्स ऑफ लाइन के साथ साथ हुक ब्लॉक भी तो नहीं चेंज करना होगा, और आपको देखना होगा, बताना होगा उनको। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है पार्ट्स ऑफ लाइन का। बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि पार्ट्स ऑफ लाइन क्या होता है, उनको समझ ही नहीं आता कि किसी क्रेन में देख रहा हूँ चार पार्ट्स ऑफ लाइन है, किसी में छः, किसी में आठ। लेकिन बहुत सारे लड़के जिनको मैंने ट्रेनिंग दिया है उनको बिना कुछ बताए उनके समझ में भी आ गया है। जैसे कल का ही हमारा बैच था, मैंने उनको कुछ भी नहीं बताया, मैंने कहा कि ऐसा ऐसा होता है तो क्यों आखिर क्यों करते हैं ये लोग ऐसा, तो एक बंदे ने बताया कि वो हेवी लिफ्ट उठाने के लिए काम आता है। अब आपसे ये पूछ सकता है कि कितने टाइप का लिफ्ट होता है, कितने टाइप का मोबाइल क्रेन होता है, क्रिटिकल लिफ्ट क्या होता है, कितने परसेंट क्रेन की कैपेसिटी यूज करने के बाद आप उसको क्रिटिकल लिफ्ट में एंटर कर जाते हो। आपने जैसे कहा कि मैंने लीवर का क्रेन चलाया है साहब, तो पूछ लेंगे उसमें जो एसएलआई होता है वो कौन से कंपनी का है, मतलब जब आप एसएलआई चालू करते हो तो कौन सी कंपनी का नाम लिख के आता है। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे ही सवाल हैं जिनसे आपको पूछेंगे। आपने जिस जिस क्रेन के बारे में अपने बायोडाटा में मेंशन किया है, आप उन क्रेनों के बारे में अच्छी खासी जानकारी रख लो। और जैसे मैंने अभी बेसिक चीज़ें बताई आपको कि कहीं और अगर आपका जहाँ पे सेट कर रहे हो वहाँ पे स्लोप है तो कितनी मीटर की दूरी पे होना चाहिए, कहीं आप काम करने जा रहे हो ऊपर में बिजली का हाई टेंशन वायर पार हो रहा है, वहाँ से बूम आपके कितनी दूरी पे होनी चाहिए, क्रिटिकल लिफ्ट की परिभाषा क्या है, लोड चार्ट क्या है, रेंज डायग्राम को कहाँ यूज करते हैं, फ्लाई जीप जो हम लगाते हैं तो क्यों लगाते हैं, और जीरो डिग्री ऑफसेट, पंद्रह डिग्री ऑफसेट, तीस डिग्री ऑफसेट ये क्या है, इसमें कैपेसिटी घटती है बढ़ती है। क्योंकि हमेशा याद रखना कि जब आप फ्लाई जीप नहीं लगाए हो और आपको किसी काम के लिए कोई लोड चार्ट पे जाके देखना है तो बराबर देख ले तो आप, लेकिन अगर आपने फ्लाई जिब लगाया ना तो उसका लोड चार्ट देखो अलग रहेगा। तो वहाँ पे भी आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, zero degree offset, fifteen degree offset और थर्टी डिग्री ऑफसेट। लेकिन बहुत सारी जगहों पे जीरो डिग्री, तीस डिग्री और पैंतालीस डिग्री भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये अलग अलग कंपनी की क्रेनें हैं, उनका अपना अपना अलग अलग इंजीनियरिंग है, सिस्टम है। मैं जीरो पंद्रह अगर तीस कह रहा हूँ तो इसका मतलब नहीं यही होता, नहीं ऐसा नहीं है, तीस और पैंतालीस भी होता है। तो ये किस ऑफसेट पे कितनी कैपेसिटी हमको दे रही, ये भी जाके आपको वहां पे देखना पड़ेगा। फुली आउटरिगर आपने एक्सटेंड किया है तो चलो कोई बात नहीं है, हर जगह फुल एक्सटेंड करके आउटरिगर काम करते हो, लेकिन अगर आपने आधा आउटरिगर ही निकाला है क्योंकि वहां पे जगह नहीं है, तो आपको अपने एसएलआई में जाके फीड करना पड़ेगा सिस्टम में कि हमने आधा निकाला है, तब वो आधा आउटरिगर के अनुसार आपको आपकी कैपेसिटी शो करेगा एसएलआई में। अभी आपके क्रेन में चार फॉल था, आपने उसको छह कर दिया है, तो मैनुअली तो आपने छह कर दिया है, लेकिन क्या सिस्टम को बताया आपने? सिस्टम में भी जाके आपको फीड करना होगा कि हमने छह कर दिया है, तो वो आपको आपकी कैपेसिटी बताएगा। तो ये सब कुछ बेसिक चीज़ें थी और मैं देखूंगा इसके बारे में और भी कुछ जानकारी के लिए एक नया वीडियो आपके लिए मैं बनाऊंगा बहुत जल्द, और जैसा होगा फिर आप लोग इसी पे थोड़ा सा वर्क करो। गल्फ के लिए सिलेक्शन कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है और थोड़ी सी जानकारी है। हाँ, इतना मैं ज़रूर कहूँगा आपसे, यूट्यूब पे जो रील वगैरह देखते हो उससे बेहतर है कि यूट्यूब पे कुछ इंग्लिश सीखने का चैलेंज देख लो। यकीन मानो आपको फ़ायदा अगर नहीं हुआ तीन महीने में तो मेरे को फ़ोन करके कहना। आप लोग अगर अपने आप को संवारना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो हंड्रेड परसेंट इस बात को मान लो कि आने वाले तीन से छः महीने अपने आप को झोंक दो। क्रेन के बारे में जानकारी, क्रेन के बहुत सारे क्वेश्चन अपने से तैयार करो, उसका जवाब ढूंढ लो किसी से। फिर बहुत सारे इंग्लिश सिखाने वाले चैनल हैं भाई यूट्यूब में। डेली के अगर आप दस से पंद्रह मिनट भी उसको देखते हो ना, तो आप यकीन मानो कि तीन महीने में इतनी इंग्लिश आप बोल लोगे, समझ लोगे, जितनी की वहां की जरूरत है आपको। तो ये छोटी सी चीजें थी जो मैंने आपको बताना था और वो मैंने आपको बताया है। अगर दोस्तों वीडियो आपको सही लगा तो कमेंट्स और लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।